नमस्कार मैं हूँ मैं यूरी स्रवास सब आप देख रहे हैं प्राइम टिवी रुकरते हैं खबरों की ओर बीजेपी समाजिक न्याय सब्ताह मनाएगे हर जिले मंडल अबूत में एक कारिकरम होंगे निकाय चुनाओं के लिए खास तोर पर अभियान तयार किया गया है पार्टी के मोर्चों को इसके जिम्मेदारी दी गई है बतादे की 6 अपरेल को इस थापना दिवस पर पार्टी का ध्वाज हर भूत में लगाया जाएगा आठ अपरेल को अनुसू चित जन्जाती मोर्चा अनुसूचित जन्जाती की बस्तियों में संपर करेंगे और रोजगार की जानकारी देने वाले कारीकरम करेंगे 9 अपरेल को किसान मोडचा मंडल और जिलास्तर पर प्राकृतिक खेती की जयनकारी देने के लिए कारिकरम करेगा इसका लावा 10 अपरेल को महिला मोडचा नुसूत जिर्टे जाती की महिलाओं के साथ सैबोच का कारिकरम करेगा फिर 11 अपरेल को ओवी सी मोडचा जोती बाफूले की जयनती मनाएगा 12 अपरेल को नगर निगम और सब ही वार्डों में स्वचता अभियान चलाए जाएगा 14 अपरेल को कार करता आमबेट कर जयनती मनाएंगे और हमारे साथ यानकारी के साथ हमारे समवादाता विवेक हम से जुट चुके हैं विवेक यूपी में निकाय चुनाओं से पहले वीजेपी तैयारियों में जुट गई है वीजेपी का क्या कुछ ये मेगा प्लान है देखें जिस तरीके से 6 अपरेल को भार्चेंता पार्टी अपना स्थापना दिवस मना रही है हर साल यह स्थापना दिवस मनाए जाता है और इस अस्थापना दिवस से साथ 6 से 14 अपरेल तक यानकूल 8 दिनों तक जो सापता ही कारकरम चलेगा वो सामाजिक समर्ता का कारिकरम होगा जो आठ दिन तर चलने वाला है 14 अप्रेल को बाबा साहब अमबेटकर की जहनती भी है तो 6 अप्रेल से 14 अप्रेल तक लेकर भार्चेंदा पार्टी जो है वो सीधे तोर पे देखा जा सकता है कि एक कारिकरम जो है आयुद के दिन के साम मिर्देश दिया गे कि आठ दिनों पे भूत लेवल से लेकर कमेटी लेवल से लेकर ब्लॉकस्तर से लेकर जो पन्ना प्रमुक है वो सभी इसमे अपनी भागिदारी सुर्चित करेंगे और भागिदारी सुर्चित करने के बाद जो है वो गाहों गाहों जाके जो है वो भा सारी चीजे होंगे 6 अप्रेल को प्रदामंत्री नेंद नवुद्री का भासड होगा जो वाकायता वीडियो कॉंसेस्टिंग के जरीए तमाम बड़े नेताव से लेके बूत लेवल के जो लोग है जो जिला लेवल के लोग है जो पन्ना प्रमुख है वो सभी जो है उनके भा लेवल पर हर जिला कमिटी लेवल पर सभी को यह संबोदर सुनना है जितने भार्टेंटा पाट्र के कारे करते हैं जितने पताधिकारी असब बासड़ों को सुने और उसके बाद जो अभियान चलाया जाएगा सामाजी समर्था का अभियान उसमें कम सकम एक गाओं में ती क्या का पर लेलो बीड होगा ज़रूरी होगा बीवेक जिसतर हम यूपी में निकायश चुनाओं को देखते भारती जन्ता पार्टी तैयारी। में जुटी हो फिर चाहे वो निकाय चुनाओं हो या लोग सभा का चुनाओं हो हर एक बूत पर हर एक जिले पर तैयारियों में जुटी हुई है क्या लगता है कितना फाइदा होगा भी जेपी को देखी भार्जंतापाटी मेंसा जो है वो चुनाओं पे रने वाली पार्टी अगरा बात की जाए कि संगठन के मामले में या कारी करता हो हो कि मामले में कौन सी पार्टी बहत मजबूत है तो ऐसा कोई भी राजनितिक पंडित नहीं होगा जो भार्जंतापाटी का नाम आग जो भाजेंता पाटी के प्रदेश अध्यच है उपेंट सी चोधरी उन्होंने बकाइदा रंडिती बना यह तमाम बैठके वो कर चुके हैं हर प्रकोष्ट की बैठके बात्य पाटी लगतार निकाय चुनाओं से पहले कर रही है इसके पहले OBC समाज की प्रकोष्ट की बैठ जो नरेंद कर्षब ने की थी और कुल बकाइदा जो अगर बात की जाए तो 18 प्रदेश उपाटर चुनाओं से लेकर आम चुनाओं तक बात्य अंता पाटी जो है अपनी पकड़ को और भी मजबूत करने की स्थिति की तरफ कदम बढ़ा रही है क्योंकि इस समय कर देखा प्रदेश में उत्ता प्रदेश चिलेकर दे शिगर बात की जाए तो भारत्व सब्सक्राट पाटी की पकड़ की थूरान और क्थ लोग्हें कि इस समय प्रदेश अस्तर की बात उसी पकड को और भी ज़्यादा मदबूत करने के लिए कई प्रकार की उजनाइ बना रही है वूपे इसी चौधरी ने कई बैठ की की अपने कारी करता हूं अपने पधिकारियों को संभोधित किया जरुवरी निसान दिर्देश भी आगामी लोगसभा चुनाओ और निकाह चुनाओ को मद्देगर देखते हुए दिये भी है जिसका सीधा फाइदा भर्जन दबाडी को कितना मिलता है यह देखने वाली बात होगी आम आम चुनाओ और निकाह चुनाओ में जी धन्यबाद विवेक तमाम जनकारियों के लिए यूपी में आज बसपा सुप्रीमो मायावती की अधक्षता में बड़ी बैठक होगी जिसमें प्रदेश अध्यक्ष मंडल कोडिनेटर जला अध्यक्ष समेत अनपदादिकारी भी शामिल होंगे वहीं इस बैठक में निकाह चुनाओ और अगामी लोग सभा चुनाओ की रणनीती पर मन्थन किया जाएगा इस बैठक में गाहों चल रहे अभियान की समिक्षा की जाएगी पार्टी के विविन अभियान और कारकरम की समिक्षा की जाएगी जिसकी आधार पर ही आगी की रणनीती तै की जाएगी बहुजन समा नहीं होगा उमेश पाल अपहरड केस में माफिय आतीक हैमत को उम्रकैत की सजा मिलने के बाद मायावती ने आतीक की पतनी शाहिस्ता परवीन का टिकट काट दिया है मायावती ने प्रियागराज में मेयर पत के लिए गोसित की गई शाहिस्ता की उम्मीदवारी को रद कर दिया है अब प्रियागराज मेयर सीट के लिए पार्टी की ओर से नया उम्मीदवार गोसित किया जाएगा शाइस्ता परिवाइं का टिकट काटे जाने का आपच्वारिक तोर पर एलान तीन अप्रेल को प्रियागराज में ही किया जाएगा उस पर भी आज फैसला हो सकता है और इस खबर पर हमारे समवादाता रितेस हम से जुड़ चुके हैं रितेस बीयस्पी प्रमुख मायावत्ती निकाय चुनाओं को देखते हुए तैयारी में जुड़ गई है आज एक एहम बैठक होगी क्या कुछ महत्पूर रहने वाला है इस बैठक में मैं आपको बता दू कि उत्तर प्रदेश में नगर निकाय चुनाओं का भिगुल बच चुका है अधिसूचना आरक्षण की जारी हो चुकी है सभी पार्टियां अपना दंप दिफाने के लिए थिकी हुई है तो वही मौजण सभादवादी पार्टी की जो सप्रीमों है माया बती वो आज अपनी पार्टी मुख्याले पर एक एहम बैठक बुला रही है जिस बैठक में पूरे उत्तर प्रदेश के जो पिचतर जिले हैं पिचतर जिले के अध्यक्ष और कोडिनेटर और मंडल अस्तर के जो पदाधिकारी हैं उनको इस समिक्षा बैठक में बुलाया जा रहा है और उसके बाद समिक्षा की जाएगी मन्थन किया जाएगा कि आखिर अपकी बार नगर निकायत चुनाओं में कैसे जीत हासिल की जाए मैं आपको बताओ मैयूरी कि 2007 में जब मायवती चुनाओं लड़ी थी विधान सभा का तो उन्होंने एक अधिकार जमाया था उत्तर प्रदेश पर उसके बाद अगर 14 लोग सभा की बात करें तो उनका खाता सूने रहा उसके बाद अब विधान सभा जो पिछली बार चुना हुआ था उसमें केवल उनका एक ही विधायत था तो कहीं न कहीं धीरे धीरे उनकी पार्टी गर्त में जा रही थी जिसको देखकर अब मायवती खुद कमान अपने हाथ में ले ली है और अपने पदादिकारियों की बैठाट आनन फानन में आज बुला लिया गया है तो उनका टिकट काटने की बात लगभग तयमानी जा रही है तीन तारीक को इसका आधिकारी का है एलान भी उत्तर प्रदेश में जो निगा निकायक चुनाओ की तैयारिया है उसको ले करके पस-पास पुप्रिमों मायावती अपने तभी पदादिकारियों के साथ आज बैठक करेंगी और इस बैठक को एहम माना जा रहा है इस बैठक में क्या निसकर से निकलता है इस बैठक के होने के बादी पता चलेगा फिलहाल मायाव प्रदेश अज़िया है तो कहीं न कहीं टकर पहुजन समाजवादी पार्थी और भार्तिय जन्ता पार्टी के बीच होने वाली है पुल मिला कर आने वाली लोगसभा चुनाओं को लेकर के मायावती अब इस नगार निकाय चुनाओं में ही अपने आपको आकलन कर लेंगी कि क्या वो लोगसभा चुनाओं में खाता खोल पाएंगी या फिर पिछली बार की तरह 14 की तरह सूनने में चली जाएंगी तो कुल मिला कि आज जो पार्टी की बैठक है इस बैठक में मंडल अस्तर के और 75 जिले से जो प्रते प्रदेश अज्यक्ष हैं वो यहाँ पर इक कि कैसे अपना खाता लोगतर प्रदेश में खोल पाएंगी फिलहाल अगर पिछले निकाय चुनाओं की बात करें तो केवल मायावती को नगर निगम में दो सीटे मिली थी और नगर पंचाट में कुछ सीटे उनको मिली थी फिलहाल अभी जो टक्कर होगा उस तरह प्रदे उनका इस बर किसी से गट बंधन नहीं होगा तो मायावती के लिए कितनी बड़ी चुनाओती है जब से वो राजनीत में आई है उनको चुनाओती का सामना करना पड़ा है और आज भी वो चुनाओती का सामना कर रही है विलाकर 2007 की बात की जाए तो जनता भी परिवर्तन ने चुनकर के भीजा था उने 5 शार जाएं कंषिबन सरी बनाने के लिए जनता ने भी जा तो कही ना कहीं उनके अंदर भी खामिया रहीं एसके बाद तो परन जनता ने अग्ली बार सरकार फुलट तो जनता भी नेताओं के पैद्वें को समझती है कि कौन से नेता उन पे को ले करके आज इतनी बड़ी बैठा को बुला रही है और इसमें फूरे 75 जिले से जो उसके अध्यक्ष होंगे और जो कौडिनेटर होंगे वो सम्मिलित हो रहे हैं अब कैसे तरह का मन्थन होगा कैसे जीत पर वो हांचिल कर पाएंगी फिलाला मायवती ने कमान अपने हाथ में लेली है अब यह तो आने वाला समय ही बताएगा कि कौन से छेतर में कौन से नगर पंचायत में कौन से नगर निकाय में और कौन से नगर निगम में उनको सीटे मिल पाती है या नहीं मिल पाती है फिलाहाल काटे की टकर रहेगी अब यह देखने वाली बात होगी जब म वाक्से में बंद होगी और जब भुलेगा मजद गड़ना के बाद तब यह जाईर हो पाएगा किसने जनता के बीच में रह करके और क्या कारी किया जन्हित कारी किया बाईूरी जी धन्यबाद देश हम से जुडने के लिए और तमाम जानकारियों के लिए कानपूर के अनव गंज थाना शेत्र के बासमंडी के हमराज कॉंपलेक्स में आग और विक्राल रूप लेती जा रही है और तालिस घंटे से कानपूर का कपड़ा बाजार आग की लप्टों में धदक रहा है NDRF और SDRF की टीम लगातार आग बुझाने के प्रियास में जुटी हुई है आला अधिकारी लगातार निरुक्षर कर रही है जुआइंट पुलिस कमिशनर ने पूरे मामले में खुद मोर्चा संभाला है बता दिक एक तरफ दमकल विभाग आग पर काबू पाता है तो दूसरी तरफ से आग की लप्टे विक्राल रूप ले लेती है इस भी सड़गनी कांट में अब तक अरवो का नुकसान हो चुका है बताया जा रहा है कि अब तक 800 से अधिक कपड़ा की दुकाने जलकर राख हो चुकी है बता दें 48 घंटे हो चुके हैं और अभी भी आग पर काबू नहीं पाया गया है फाय बिगड लगातार आग बुझाने के प्रयास में जुटी हुई है लगातार आला अधिकारी इस्तिती का जाइजा लेने भी पहुच रही है बता दें कि अब तक 800 से अधिक दुकान आग की जद में आ चुकी है और हमारे समवादाता अनिल हम से जुड़ चुके है अनिल कानपूर में बड़ा अगनी कांट हुआ है और तालिस घंटो बीद गए है तब भी आग पर काबू नहीं पाया गया है अभी कैसी स्थिती बनी हुई है कि कहीं न कहीं का प्रिशासन के एक बड़ी लापरवाही से सामने देखने को मिल नहीं सबसे बड़ी कपड़ों की नहीं है कहीं न कहीं न कहीं दूसी बिल्डिंग की ट्रांसपर होते हैं तो पहली बिल्डिंग में पिरसे आग लग जाती है यह कि सबसे बड़ी कपड़ों की बजार बोली जाते सी और कपड़ों की बजार जिस साथ थे अंदर पर नहीं में नहीं सब्सक्राइब कर दो कि लिए और उन्होंने सब्सक्राइब कर दो कि अधिए और उन्हों की सरकार आप और विपारियों के साथ कोई भी ना इंसाथी नहीं हो कि अगर उनका नुक्तार उनको कुछ किसी प्रकार का खामियाजा भुगतना पड़ा है तो सरकार उनके लिए हर वह आहम कदम उठाएगी कि उनके पच्छ में हो तो कहीं ना कहीं अखले स्यादो कल कानपुर आने के बा वह पूस्ति नहीं कर रहा है जो कि करनी चाहिए लेकिन जिस हिसाब से कानपुर में कल अधियारे पर एष्डियारस की एक चुक्री आइस लगपक्तिस जबान थे जो कि बिल्डिंग के अंदर घुष गयते विल्डिंग के अंदर घुषने के बाद गया से दिवालों को का जा रहा है और दिवालों सटर काटने के बात में पूरी आग को हर दुकान के अंदर बुष के बुझाना पड़ेगा जब ने अधिकारियों से बात करने का प्रास कि लिए जो आग तो कानों के अंदर लग गई थी और आग जोटी नीचे से दुकानों के अंदर पहुश ग अधिकारी निरिक्षड कर रही है इस पूरे मामने पाला अधिकारियों का क्या कुछ कहना है प्रशासन का क्या कुछ कहना है क्या कुछ आश्वासन अभी तक दिया गया है अभी जो जवानों से बात हुए आग बुजाने में लगबग 18-20 गंटों के बाद ही इस आग उसे काभू पाए सकता है तो कि लगबग पचाज दमकल गाडिया है और जो हैट्रोलिक मसीने बुलाई गई थी जो कि स्पेशल आग बुजाने की मसीने हैं लगनों से और प्र प्रियागराज की जो हैट्रोलिक मसीन बुलाई गई और प्रियागराज भी आग लग गई तो कहीं ना कहीं तो कि देखा जाए कि आग को आग लगत जाती है तो कहीं ना कहीं कोई जणहानी और बड़ी मानहानी बीचीज तीजे सामने आती है लेकिन पूर्टर प्रप्रदे सरकार को भी स्वाब इस तुवारे में सोजना चाहिए कि जो भी नए अपार्टमेंस बनते हैं उसमें आग उनको पूरा करके ही अभी न कभी इस्तिकी पर और भी अभी समय बड़ी बाताते होती रहें जी धन्यबाद अनिल हमसे जुनने के लिए और तमाम जानकारियों के लिए गाजियाबाद के मोधी नगर तहसील में संपूर्ण समधान दिवस के अफसर पर गाओं डिडोली निवासी एक किसान ने अपनी भूमी की पैमाईश करानी के लिए अपने हाथ की नस काट कर अपने खून से एप्लिकेशन लिखा साथी खून से लिखे पत्र को उसने लव लेटर बताते हुए योगी और मोधी को भेजने की बात कही और उसने कहा कि अगर उसे नयाए नहीं मिला तो वो आत्मा हत्या कर लेगा वहें मिली जानकारी की मताबिक जब खून से रंगे प्रातना पत्र को किसान ने अधिकारियों को सौपा तो अधिकारी किसान पर भड़क गए जिसके बाद किसान तहसील दिवस से बाहर आया तो उसे हार्ट अटेक आ गया और आननफानन में उसे नजदी की सामुदाइक स्वास्त किंद्र ले जाया गया जहां उसकी हालत को गंभीर देखते हुए उसे मेरट के मेडिकल के लिए रेफर कर दिया गया और उपचार के कि सुचन भी भी लिए इसको फिर ततकाल यहां पर जो मेडिकल भाग से लोग ते वो उसको प्रतम उपचार करके उनको मेरट भी ले गए थे और जैसा कि सुनने में है कि उनकी उनकी खातम होए तो लेकिन प्रतम दिष्टिया वो बलड या ऐसी कोई घटना से नहीं हुई उनकी प्रतम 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 समय के साथ साथ कुछ बसावट होगी थी तो उनका जो भी पैसे का अपना लेंदेन जिस खातेदार के साथ रहा हो तो वह खाली जमीन ना रहने के कारण उसमें कुछ बसावट हो गई थी जिसको ले करके वह बहुत ही स्ट्रेस्ट होंगे रायबरेली में खीरो थाना शेतर के ग्राम नंदा खेडा निवासी बाइप सवार यूवक के गांधी चोराहे के पास ट्रक की चपेट में आने से मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई जहां घटना के बाद सुषना पर पहुची पुलिस ने यूवक के शफ को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया और मामले की जाच परताल शुरू कर दी उत्रदेश में वहुची समाज पार्टी की वोटरों को साधने के लिए सपा मुख्या अखलेश यादव मैदान में उतर चुके हैं जहां समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष वीरेंदर यादव ने प्रेस कॉन्फरेंस में बताया कि सपा अध्यक्ष अकलेश यादव 3 अप्रेल को राय बरेली में स्वामी पुरसाद मौर के डिगरी कॉलेज में बनी काशी राम की मूर्ती का अनावरण करेंगे और वहीं पर सपा अध्यक्ष एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे इस देश के महापुरुष दल्टों, वंजीतों, स्वस्तों, पीड़ितों को मुख इधारा से जोडने वाले माने और कासी राम जी की प्रतिमा कासी राम महापेद्यले ज्यक्ष अध्यक्ष अध्यक्ष में लगाई गई है उस प्रत्रमा का अनावरण करने समाजवाधी पार्टी के राजटी अध्यक्ष उत्तर प्रदेश के पूर्मंत्री माने अखलेश जादो जी 3 अप्रेल का करने आ रहे उस कारिक्रम के बाद वो एक जिनसभा को भी समद्द करेंगे अभी के लिए इतना ही आगे आफ से फिर होगी मुलाकात तब तक ले बने रहे प्रायम टीवी के साथ नमस्कार आप देख रहे हैं प्रायम टीवी सच साहस सरोकार